नमस्कार, JUS HINDI के खास कार्यक्रम BIGUL 2019 में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ महेंद्र सिंह। BIGUL 2019 में आज बात होगी देश के अन्नदाता की, देश के किसान की, जो लगातार आंदोलन कर रहा है, जो लगातार संघर्ष कर रहा है। लगातार का मतलब ये है कि पिछली सरकारों से लेकर इस सरकार तक साल दर साल, दिन प्रतिदिन लगातार आंदोलन का सिलसिला आगे बढ़ता जा रहा है। क्यों किसान एक बार फिर सड़कों के ऊपर है? क्यों एक कभी मुंबई में, कभी दिल्ली में, फिर मुंबई में, फिर दिल्ली में सड़कों के ऊपर उतरना पड़ रहा है? अगर सरकार तमाम दावे करती है, और सरकार क्यों, अगर सरकारें तमाम दावे करती है किसानों की हालत सुधारने के लिए, बहुत सारी योजनाएं चलाने की, फिर भी आज ये हालात क्यों हैं? हालात क्या हैं? आप देखिए कि पिछले 20 साल में 3 लाख से ज़्यादा किसानों ने आत्महत्या की है। अगर मोटा-मोटा आंकड़ा देखा जाए तो 12,000 किसान हर साल आत्महत्या करते हैं। आप देखिए कि आपके आसपास अन्नदाता मर रहा है, अन्नदाता की जान लगातार जा रही है, लेकिन बहुत हद तक ये नाकामी इसे सरकारों की कहें या फिर अनदेखी कहें कि दिल्ली में किसान पहुंचता है इस उम्मीद के साथ कि सरकार के सबसे नज़दीक जाकर, संसद के सबसे नज़दीक जाकर अगर वो अपनी आवाज़ को बुलंद करेगा तो शायद सुनवाई हो जाएगी, लेकिन सुनवाई नहीं हुई, अनदेखा कर दिया गया पूरी तरह से तमाम किसानों को, तमाम आंदोलन को। मांगों को मानना तो दूर, मांगों की सुनवाई तक नहीं हुई। ये हालात हैं, इसीलिए आज इस मसले के ऊपर चर्चा करना बेहद ज़रूरी है। बेहद ही खास मेहमान है इस चर्चा में हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ सुरेंद्र सिंह हुड्डा हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। हुड्डा साहब स्वागत है आपका। नीलम चौधरी हैं, BJP के प्रवक्ता हैं, और राकेश कुमार हैं, प्रवक्ता हैं भारतीय किसान यूनियन के। रमन सिंह हैं, कांग्रेस के प्रवक्ता हैं। सबसे पहले नीलम चौधरी जी आपसे ही शुरुआत करना चाहेंगे, और शुरुआत 2014 से करें या फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बार-बार जिक्र नेहरू के वक्त से कर देते हैं और वो ये कहते हैं कि अगर जवाहरलाल नेहरू की बजाय सरदार पटेल देश के पहले प्रधानमंत्री बने होते तो आज देश का किसान सुखी होता। क्या वहां से बहस शुरू करनी चाहिए?
जी, अगर हम किसान की यथास्थिति जो एट प्रेजेंट है वो सिचुएशन ऐसी क्यों बनी, अगर हम उसको समझना चाहते हैं तो डेफिनेटली हमें शुरुआत से शुरू देखना पड़ेगा, क्योंकि आज की समस्या समझाने के लिए उसकी जो स्टेज आई है वो पहले से, आप उसको ज़रा देखें कि जो कांग्रेस एक बड़ा अपना हाथ लेती है ग्रीन रिवोल्यूशन कि उन्होंने किया था।
हम्म, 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 हम्म।
अब ग्रीन रिवोल्यूशन ठीक है हुआ था, हमने साइंटिफिक टेक्नोलॉजी यूज़ की थी, ज़मीन से लेकर बीज और हर तरह की चीज़ों में, पेस्टिसाइड्स वगैरह सब कुछ मिला के। लेकिन उससे हुआ क्या था, प्रोडक्शन डेफिनेटली बहुत बूम हुई थी, बहुत बड़ी थी, लेकिन लागत मूल्य कितना बढ़ा था उस पर कभी किसी ने नहीं ध्यान दिया।
हम्म
तो लगातार हमारी प्रोडक्शन ज़रूर बढ़ती रही, लेकिन उसकी जो लागत मूल्य है किसान की वो भी बढ़ती चली गई, जिसका रीज़न बीइंग ये हुआ कि उसकी जो टोटल इनकम थी वो बहुत कम रही।
हम्म।
1990 तक हमेशा जितनी भी सरकारें थी वो इस चीज़ पर बहुत प्राउड फील करते थे कि हमने प्रोडक्शन बहुत बढ़िया कर दिया, लेकिन किसान की अपनी ज़िंदगी, उसकी हालत क्या है, इस पर कभी किसी ने ध्यान नहीं दिया।
हम्म
और 1990 में आप जानते हैं ग्लोबलाइजेशन और प्राइवेटाइजेशन का जब वक्त आया था तो जो हमारी मिक्स्ड इकोनॉमी थी वो एग्रीकल्चर से दूसरे सर्विस सेक्टर्स की तरफ ज़्यादा मुड़ गई थी, तो एग्रीकल्चर वहाँ से रेगुलरली नीचे की तरफ जाना शुरू हो गया, हमने इस पर ध्यान नहीं दिया।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म
अभी 2014 में जब हमारी सरकार आई तो हम शुरुआत से हम इस तरह की इकोनॉमी चाहते थे कि जिसमें कि एग्रीकल्चर को उसका जो परसेंटेज है वो थोड़ा बढ़ जाए।
हम्म
और अभी जो फरवरी 2018 में जो हमारा बजट आया था, आप जानते हैं कि पूरा का पूरा जो है फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि हमने उसको मेनली किसानों के आसपास ही कंसंट्रेट करके रखा था।
हम्म
और उसमें क्या है कि हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं उनका एक सपना है कि 2022 तक हमें अपने किसानों की आय जो है वो दुगनी करेंगे। अब इसमें एक सबसे बड़ा मुद्दा ये आता है कि जो हमारे किसान भाई बहन हैं, हरियाणा की अगर हम देखें तो 67% ऐसे किसान हैं जिनके पास एक एकड़ से भी कम ज़मीन है।
हम्म हम्म
अब एक एकड़ ज़मीन से कोई किसान कितना कमा सकता है, बीस हज़ार, तीस हज़ार, उसे वो कितना करेगा, अपने परिवार का भरपेट तो नहीं पाल सकता। तो उसमें हमें ज़रूरत है कि इस तरह की हम नीतियां बनाएं कि उस किसान को ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार के अवसर मिले, मतलब नॉन एग्री सेक्टर में उसके लिए रोजगार बनाए जाएं।
हम्म हम्म
और जितने भी वो फसल उगाता है उसके जो बेचना है खेत से लेके मार्केट तक की उसकी सारी सुविधाएं उसके लिए बनाई जाएं। खेत से सड़क भी है, मंडियां भी हैं, उन वो सब कुछ, तो उसका बेचने का मार्केटिंग का हो, और इवन अगर उसमें वैल्यू ऐड कर दी जाए उसके प्रोडक्ट्स में तब वो उसको मार्केट में लाए। उस तरह की इंडस्ट्रीज जो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज जो है वो अगर उसमें उसको हम साथ में लेके आएँ, और फिर उसके बाद नॉन एग्री सेक्टर में उसके लिए हम एम्प्लॉयमेंट जनरेट करें। और एक सबसे बड़ी एक और चीज़ जो हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, नहीं ये हम एक, ये सब हम करें उन्हीं के आधार पर तो हम उनकी आय जो है 2022 तक दुगनी करना चाहते हैं।
नहीं मैम, ये सब करें या ये किया गया है? नहीं अ, आपसे उम्मीद और अपील ये है कि करें तो बहुत कुछ है, लेकिन किया क्या है उसके ऊपर अगर आप बताएं कि क्या किया है, क्यों आज किसानों को सड़कों के ऊपर उतरना पड़ रहा है?
जी। जी। जी देखिए, अब हम इसी मुद्दे पर आते हैं कि वो सड़कों पर क्यों उतरना पड़ रहा है। मैंने आपको बताया ना कि किसानों की जो हालत आज की डेट में है, जो पिछले हम तीन चार सालों से हम ज़्यादा उसके बारे में बात भी करें, अच्छी बात है कि हम किसानों के विषय को लेकर बैठते भी हैं और सीरियसली उस पर debate भी करते हैं।
हम्म। हम्म
तो ये जो है बहुत पुरानी then है, हम किसी को अभी इसमें टारगेट नहीं करते, लेकिन उनको सुधारना ज़रूरी है। अगर हम सिर्फ खेती के ऊपर करेंगे ना तो हमें अगर ट्वेल्व परसेंट की भी अगर हम उसमें प्रोग्रेस देखें तो भी जाकर उनकी डबल इनकम नहीं होती। मध्य प्रदेश में 10 परसेंट से ऊपर ग्रोथ रेट है एग्रीकल्चर के, इवन देन वो नहीं कर सकते।
हम्म।
तो इसलिए किसानों के अगर हम परिवारों को उठाना चाहते हैं तो हमें बहुत सारी और चीज़ें जो है वो सुविधाएं जो उनको देनी पड़ेंगी, जी जी हाँ, तो वही मैं आपको कह रही हूँ जी।
देनी पड़ेंगी ना मैम, देनी पड़ेगी। दिया क्या गया है, दिया क्या गया है?
सबसे पहला कदम जो उनकी जो लागत है उसको कम से कम करना चाहिए, जिसके लिए हमने उनको बहुत सारी सुविधाएं भी दी हैं और इवन यूरिया भी जो है 2022 तक हम उसको अभी भी उसको सब्सिडी पर ही दे रहे हैं। दूसरी बात जो है कि उनकी जो सॉइल हेल्थ कार्ड बांटे जा रहे हैं ताकि वो खेत में कितना उनको फर्टिलाइज़र डालना है, कितने पेस्टिसाइड्स यूज़ करें, पेस्टिसाइड भी ऑर्गेनिक यूज़ करें ताकि लागत भी कम आए, उनकी खेत की जो उपजाऊ क्षमता है वो भी बने रहे और प्रोडक्शन भी हाई रहे। तो दूसरा मुद्दा है कि उनकी लागत मूल्य कम से कम हो।
हम्म।
तीसरा, जो उनकी जब प्रोडक्शन बन जाती है तो उसको मार्केट में लाया जाए। एक और इम्पोर्टेंट जो हमारे प्रधानमंत्री जी ने किया है, फसल बीमा योजना।
हम्म।
फसल जो एक देखिए आज के टाइम में जो एग्रीकल्चर है एक ऐसा फाइनेंशियल सेक्टर है जो सबसे ज़्यादा इंडेंजर्ड है क्लाइमेटिक चेंजेस की वजह से।
हम्म।
हम नहीं जानते कब इतनी ज़्यादा बारिश हो जाएगी, कब बिल्कुल ही सूखा पड़ जाएगा। तो सबसे ज़्यादा जो इकोनॉमिक डेंजर है वो एग्रीकल्चर में है, तो उसमें इंश्योरेंस सेक्टर को लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था।
हम्म।
तो जो फसल बीमा योजना एक और बड़ा कदम है। एक और बड़ा कदम नाबार्ड का जो हमारे पास रिसोर्सेज थे वो तीन हज़ार करोड़ से जो है पाँच हज़ार करोड़ से तीस हज़ार करोड़ तक कर दिया गया है, जिसका कि डायरेक्ट फायदा जो है किसानों को होता है। तो ये दो बड़े कदम हैं जो कि किसानों के लिए उठाए गए हैं।
ठीक। एमएसपी का जिक्र आपने किया, लागत कम करने का आपने जिक्र किया, आपने फसल बीमा योजना की बात की।
जी। जी। जी।
मैम, एमएसपी मिल रहा है क्या किसानों को?
जी देखिए, एमएसपी भी एक बहुत बड़ा कदम है जिसको कि एक फॉर्मूला डेफिनेटली इंश्योर्ड कर दिया गया, जिसको कोई भी नहीं बदल सकता। पहली बात तो ये कि इतना तो कम से कम सबको मिलेगा मिलेगा और अगली जो भी सरकार आए उसको एटलीस्ट उस फॉर्मूले के हिसाब से चलेगा।
मिल रहा है क्या?
जी हाँ, वही मैं कह रही हूँ कि बहुत सारी फसलें ऐसी हैं जिनकी जो है बाइंग जो है सरकार ने भी इंश्योर्ड कर दिया कि ये तो हम खरीदेंगे। एक तो जैसे भावांतर योजना में है और कुछ जो है फसल मंडियों में आकर गवर्नमेंट उसकी परचेज भी कर रही है। धीरे धीरे हमारी कोशिश ये रहेगी कि सारी की सारी फसलें उसमें इंक्लूड हो जाएं। कुछ तो इनलिस्टेड है ही है उनको।
नहीं, जो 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 लिस्टेड हैं, क्या उनका उनकी खरीद एमएसपी पे हो रही है?
जी, उनकी एमएसपी मंडी में डायरेक्टली हो रही है।
जी। राकेश कुमार जी, क्या एमएसपी पे फसल खरीदी जा रही है?
देखिए, मैं बड़ी खुल के ये बात कहता हूँ कि किसान एक फुटबॉल है, जिस पार्टी को वोट चाहिए उसी तरह की किक उसके ऊपर मारता है। अभी जैसे नीलम चौधरी जी ने बताया कि एमएसपी पे खरीदी जा रही है, एक आंकड़ा दिखा दें कि इन्होंने मंडी के अंदर से उड़द खरीदे, एक आंकड़ा दिखा दें इन्होंने मंडी के अंदर से मक्की खरीदी। ये सिर्फ झूठ बोलना और इसके अलावा कोई काम नहीं। ये अब मैं बात करूंगा कि एमएसपी क्या चीज़ इन्होंने बना दी। एमएसपी का भाव दे दिया और उसकी खरीद जो है हरियाणा के अंदर तो है ही नहीं। यदि एक जगह कानून बना है और मध्य प्रदेश में बना कि उसमें एक कहा गया है कि यदि किसान की मंडी के अंदर कोई फसल बिकती है उसमें जो है कम एमएसपी मिलता है तो उसमें आपराधिक मामला दर्ज होगा। बाकी देश में तो है ही नहीं कहीं भी।
हम्म। हम्म।
इसी की मांग को लेके किसान जो है यात्रा कर रहे थे अभी दिल्ली की, भी हमारी जो है सबसे पहले एमएसपी को तय करें, उसकी खरीद सुनिश्चित करें।
हम्म। ठीक है, एमएसपी पे एक बार फिर बाकी और मसलों पर आ जाएंगे।
और दूसरा।
मैम, आप काउंटर करना चाह रहे थे, लेकिन सवाल आपसे यही है, इसी मांग को लेकर तो किसान दिल्ली में पहुंचे थे, इसी मांग को लेकर तो मुंबई में मार्च किया था।
जी।
अगर आप लोग ये इतना दावे के साथ कहने के लिए तैयार थे तो जिस मंच के ऊपर तमाम विपक्षी नेता पहुंचे वहां पर सरकार की तरफ से भी कोई नुमाइंदा पहुंच जाता और कह देता कि आप तो ये गलत डिमांड कर रहे हैं, तो हमने कर दिया है।
हम्म। जी देखिए, जहाँ तक हरियाणा का सवाल है, हमारी जो है करीबन तैंतालीस तिरपन मंडियां तो ई नाम में रजिस्टर्ड है, मतलब online जो पूरे देश के साथ कनेक्टेड है, जिसमें कि हम कहीं भी बेच सकते हैं। दूसरा, हमारी अपनी मंडियों में भी जिस दिन भी जितना अ, कोई भी क्रॉप आती है और कितनी उस दिन बिक जाती है, कितनी खरीद ली जाती है, वो सारा का सारा डेली अपडेट होता रहता है। अगर आप चेक करें तो जितना आता है वो सारा का सारा खरीद लिया जाता है।
मैम, इतनी अनदेखी क्यों? अगर कर ही दिया है तो आप कहते पूरे, और आप भी अपने पूरा दावे के साथ कह सकती हैं कि ये तो हमने कर दिया है, जो ये आंदोलन था और ये जो डिमांड थी किसानों की, ये झूठी थी।
देखिए, इसमें एक तो हरियाणा के किसान, नहीं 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 नहीं, ऐसी बात नहीं है, हरियाणा के किसानों को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आती, जब भी आती है उसको सॉल्व कर लिया जाता है।
झूठ बोल रहे हैं किसान कि उन्हें एमएसपी नहीं मिल रहा है। ज्यादातर हरियाणा के किसान थे वहां पर। उस आंदोलन में दिल्ली में ज्यादातर हरियाणा के किसान थे और ज्यादातर हरियाणा के किसानों की एक तो फसल बीमा योजना से, फसल बीमा योजना के ऊपर भी बिल्कुल चर्चा करेंगे, फसल बीमा योजना से उनकी शिकायत थी और दूसरी शिकायत यही थी कि कागजों में आपने एमएसपी दे दिया है लेकिन हकीकत में नहीं मिल पा रहा है।
जी जरूर। जी देखिए, जो बात करें ना एमएसपी की, वो ऑलरेडी डिसाइडेड है और उनको उतने में खरीदना पड़ता है। अगर किसी तरह की शिकायत आती है तो उस पर ध्यान भी दिया जाता है। और एक ये शुरुआत है, किसी किसी जगह पे किसी मंडी में कोई दिक्कत आ सकती है, लेकिन जैसे ही वो सामने आती है उसको रिजोल्यूशन उसी दिन हो जाता है। ऐसी कोई दिक- जी
ठीक ठीक है, छोटे से ब्रेक के लिए हमें रुकना है, बाकी मेहमानों के पास भी जाना है। बेहद विस्तार से चर्चा करना चाहते हैं और हर बिंदु को समझना चाहते हैं बिना किसी चीख चिल्लाहट के। छोटा सा ब्रेक, जल्द लौटते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। BIGUL 2019 में किसानों के ऊपर, किसान के हालात के ऊपर चर्चा कर रहे हैं। तमाम मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। रमन सिंह जी आपके पास आएंगे। आपके नेता राहुल गांधी जब एक मंच सजा हुआ था, किसानों की भीड़ थी, उस मंच के ऊपर जाकर संबोधन करते हैं, वहां पर जाकर तमाम दावे करते हैं, क्या उन्होंने माफी मांगी या उन्होंने ये दावा किया कि आपकी सरकार के दौरान किसानों की क्या हालत थी? मतलब किस बिना के ऊपर, ये समझ से परे है, किस बिना के ऊपर आप किसानों की बात करते हैं?
आज चर्चा का विषय ये है कि चार साल से किसान लगातार, चाहे वो हरियाणा हो, राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, निरंतर सड़कों पे है।
चार साल से,
लगभग चार चार से लगभग चार साल से ये लोग जो
उससे पहले कुछ नहीं।
लगभग चार साल में क्या साठ सत्तर साल हो जाते हैं क्या?
देखिए देखिए मैं आपको ज़रूर कहना चाहूँगा, पाँच साल सरकार कैसा रिएक्ट करती है, क्या लोगों के लिए सुविधाएं देती है, उसके बाद ही लोग अगली बार उस सरकार को चुनते हैं या हराते हैं।
हम्म।
अगर हम साठ साल से जीत रहे थे तो इसका मतलब हम पाँच साल में अच्छा काम करते गए। ऐसा नहीं है।
इसका मतलब किसान खुशहाल था, आप कहिए।
देखिए, देखिए मैं, मैं, मैं महेंद्र जी, आप देखिए महेंद्र जी, मैं आपको बताना चाहूँगा, हरियाणा में किसान के आज ऐसे हालात हैं, उत्तरी और दक्षिणी हरियाणा को डार्क जोन घोषित कर दिया गया है मौजूदा सरकार द्वारा।
इसका मतलब किसान खुशहाल था।
और हद तो तब हो जाती है कि किसान, कोर्ट और पुलिस, तीन चीज़ें बड़ी अहम किसान के साथ ये दो चीज़ें जोड़ दी गई हैं।
हम्म।
अगर आपको बीज या यूरिया इस तरह की थानों में लगकर पुलिस द्वारा मिलती हैं, उसके लिए उसके बाद फसल बेचने के लिए कोर्ट तक में जाना पड़ता है। ये जीते जागते सबूत हैं इस चीज़ के। और मैं आपको बड़ी विनम्रता से कहना चाहूँगा कि जो इन्होंने मध्य प्रदेश में आप देखिए किसानों पर गोलियां चलाई, राजस्थान में मैं बताना चाहूँगा महेंद्र जी, पहली बार इतिहास में ऐसा हुआ है। देखिए सूखा जोन वहाँ पे निरंतर रहे हैं, चाहे वो मौजूदा सरकार किसी की भी रही हो, लगातार ऐसी परिस्थितियाँ रही हैं।
हम्म।
लेकिन अब की बार ऐसा हुआ है वसुंधरा जी के समय में कि वहाँ से किसान पलायन करके चले गए हैं कि हम लोग यहाँ पे रह ही नहीं सकते, क्योंकि सरकार ने इस हिसाब से उनको मजबूर कर दिया है। और उसके बाद आज आप देखिए, अगर हरियाणा में, मैं ये खुल के कहना चाहूँगा, सरकार ने ऐसे कटघरे में किसान को खड़ा कर दिया है कि अगर आपका ट्यूबवेल सूख जाता है किसी वजह से, तो अगर आपको उसको गहरा करना है तो अगर आपने सरकार से परमिशन नहीं ली तो हम आप पे मुकदमा दर्ज कर देंगे।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
ये सरकार की पॉलिसी है किसान के प्रति, जो एक हितैषी बनकर किसान के लिए आई है।
हम्म। और जब शिफ्ट करना पड़ता है तो शुल्क फिर से चुकाना पड़ता है। लेकिन रमन सिंह जी, वही बात है कि ठीक है BJP के प्रवक्ता हैं, उनसे हम सवाल पूछेंगे, भाकयू के प्रवक्ता हैं वो उनसे सवाल पूछेंगे, लेकिन क्या आप लोग अपनी जवाबदेही से बच जाएंगे क्या?
देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हमेशा किसान के साथ खड़ी रही है और आने वाले दौर में भी खड़े रहेंगे। हमने चाहे वो कर्ज माफी की बातें थी हरियाणा से लेकर पूरे हिंदुस्तान तक, और, और मैं आपको
आप ये आप
आपने पंजाब में कर दिया,
महेंद्र जी, बिल्कुल हमने बनते ही पहली कलम से किया है,
ये
कितनों का कर दिया?
बहुत किया है नीलम जी, आप धैर्य रखें, आप धैर्य रखें, हम, हम आपको बिल्कुल किया है, बिल्कुल किया हमने पहली कलम
आप, आप बताएं कितनों का किया, आप बताएं कितनों का किया? दो साल से ज्यादा आपकी सरकार हो चुकी है, आप बताएं।
रमन सिंह जी, रमन सिंह जी, रमन रमन सिंह जी, रमन सिंह जी,
से। और हम मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी चुनाव, जी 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 जी।
ये कैमरा है और तमाम ऑडियंस है देखने वाली। आप कहिए कि हमारी सरकार के दौरान किसान बहुत खुशहाल था, किसानों को कोई समस्या नहीं थी, सरकारी नौकरियां छोड़ के, इंजीनियरिंग और डॉक्टरी छोड़ के लोग खेती की तरफ आ रहे थे।
देखिए देखिए।
क्या स्थिति थी किसानों की? क्या उस दौरान किसान खेती छोड़ने के लिए मजबूर नहीं थे? क्या उस दौरान किसान आंदोलन नहीं करते थे? ये तमाम मुद्दे, सिंचाई का मुद्दा हो, एमएसपी का मुद्दा हो, लागत लगातार बढ़ती जा रही है, बीज खाद नहीं मिल रहा है, क्या ये तमाम समस्याएं उस वक्त किसानों की नहीं थी? और सबसे बड़ी समस्या कि किसान उस वक्त क्या आत्महत्या नहीं कर रहे थे?
देखिए महेंद्र जी, मैं आपको बताना चाहूँगा, हमने हरियाणा में गन्ने का रेट पूरे भारत में सबसे ज़्यादा किसान को देने का काम किया। उसके बाद कभी भी मंडियों में किसान को इतनी दिक्कतें नहीं आई जितनी आज मौजूदा हालात में अपनी फ़सल बेचने में आ रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, मंडियों में कभी फ़सल नहीं भीगी ना किसानों की, कभी नहीं भीगी।
देखिए, मैं आपको फिर से वही दोहराना चाहूँगा और इस सरकार के समय में आप देखिए शुगर मिलों में कम से कम 80 80 90 90 करोड़ रुपया किसानों का बकाया पड़ा है।
हम्म हम्म
और ये और ये ये सरकारें, मतलब मैं नीलम जी आप थोड़ा धैर्य रखें, हमने आपको सुना है, आपकी बीमा योजना बताऊँ, अगर वो देखा जाए
आपके समय में कितना था? हाँ, मैं बता रही हूँ ना, आप उसको कंपेयर करें साथ में। जी
ठीक, आएँगे आएँगे, बिल्कुल
तो तो
हाँ, उस पर भी आते हैं।
बिल्कुल आएँगे बीमा
जी
वो आज इतना बड़ा घोटाला हो गया है कि आप।
योजना पे। हुड्डा साहब, हुड्डा साहब बिल्कुल आएँगे। रमन सिंह जी, फसल बीमा योजना तो असल में इतना बड़ा मसला हो गया है कि इसके ऊपर अलग से चर्चा की जा सकती है।
जी।
हुड्डा साहब, मतलब किसान क्या, जैसे किन्होंने चर्चा में इस्तेमाल किया था कि फुटबॉल बन गया है किसान, मतलब कांग्रेस BJP के हिस्से डाल देती है उसकी बदहाली को और BJP कांग्रेस के हिस्से उसकी बदहाली को डाल देती है। मतलब दिक्कत कहाँ पर आ रही है? क्या ये सरकारें चाहती नहीं किसान का भला करना या हो ही नहीं सकता, इतने बुरे हालात हो गए हैं?
महेंद्र जी, आप देखें देश में एक मुद्दा चल रहा है मंदिर बनाने का।
हम्म हम्म।
कई जगह आप देखेंगे मुद्दे चल रहे हैं आरक्षण के।
हम्म।
कोई जय भीम कहता है, कोई जय जाट कहता है, कोई जय राजपूत कहता है, कोई जय परशुराम बोलता है।
हम्म
जय किसान कोई नहीं बोलता।
हम्म।
और ये किसान ही है कि जो देश का सम्मान बढ़ाता है, अन्न पैदा करता है।
हम्म।
इस पूरे देश के लिए इस पूरी इतनी बड़ी संख्या का पेट भरने का काम किसान करता है।
हम्म।
और देश को विदेशों से अन्न ना मांगना पड़े उसकी इज्जत बचाता है, मगर किसान का सम्मान कोई नहीं करता।
हम्म।
और किसान कोई समस्या नहीं, इन राजनीतिक दलों के लिए एक मुद्दा है, चुनावी मुद्दा है।
हम्म।
आप ये देखिए, इकहत्तर बहत्तर साल की हमारी आज़ादी में जो ज़्यादा हम ज़्यादा ज़्यादा बड़ा समय नहीं हुआ, किसान की हालत बद से बदतर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
2004 में किसान आयोग का गठन हुआ, 2006 में कुछ सिफारिशें आ गई, अब उसी लकीर को सब पीट रहे हैं।
हम्म। हम्म।
एक कृषि वैज्ञानिक ने अपनी अपनी ऑब्जर्वेशंस दे दी किसान की किस, किस्मत बदलने के लिए, उन्होंने वो ऑब्जर्वेशन दे दी, मगर उस पर कोई आगे चर्चा करने के लिए तैयार नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
सबसे पहले जरूरी तो ये है जो स्वामीनाथन आयोग ने जो सिफारिश दी थी उस पर लागू करना चाहिए था।
हम्म। हम्म।
मगर मेरा एक एक सवाल एक कदम और आगे का है।
हम्म।
देखिए, अभी नीलम जी कह रही थी कि किसान एक एक एकड़ के किसान भी रह गए।
हम्म
मेरा सवाल थोड़ा सा अलग है। आप ये देखेंगे कि 10 बाय 10 की दुकान का जो व्यापार करता है, उसके घर में सब कुछ है, उसके बच्चे पढ़ते हैं, उसके वो अच्छा खाता है, अच्छा रहता है, समाज में एक सम्मानजनक स्थिति में रहता है।
हम्म हम्म हम्म
मगर जो एक एकड़ है, आप ये देखिए एक एकड़ में दस बाय दस की कितनी दुकान बन जाएगी, वो एक एकड़ वाला भुखमरी का शिकार है।
हम्म
और जो ये धरतीपुत्र किसान है, ये अपनी धरती पे तो शेर है, मगर जब मनी लेंडर के पास ये जाता है, अपनी समस्याओं के कारण जब ये टूट जाता है, घर में कोई बीमार है, किसी अपनी लड़की की शादी करनी है, बच्चे को कहीं और भेजना है, बीमारी का इलाज कराना है, वगैरह वगैरह जो उसकी समस्याएं हैं, जब उस समस्याओं से वो घर का जो मुखिया है किसान, जो धरती पुत्र है, जो धरती पे शेर है, वो मनी लेंडर के पास जाके बकरी बन जाता है और बकरी सिर्फ कटती है।
हम्म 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 हम्म
यही स्थिति हमारे किसान की है।
जी।
ये मुद्दा ना ये सुलझाएंगे, ना इसको सुलझाने देंगे, ना कांग्रेस ने सुलझाया, ना BJP सुलझाएगी, ना कोई राजनीतिक दल इसको सुलझाएगा।
नी,
इसको मुद्दा है और मुद्दा ही बना के रखेंगे।
नीलम जी, नीलम जी, आप जो भी कहना चाह रहे हैं वो तो जोड़ ही दीजिएगा, लेकिन किसान तो शिकार है और लगातार शिकार हो रहा है, आत्महत्या का शिकार हो रहा है।
जी। जी। जी।
हरियाणा जैसे राज्य में किसान आत्महत्या कर रहे हैं और बहुत दुर्भाग्यपूर्ण हो जाता है। BJP का जो राष्ट्रीय किसान विंग थी उसके अध्यक्ष जो आज हरियाणा के कृषि मंत्री हैं वो ये कहते हैं किसान नहीं है, ये कायर हैं। क्या इसी सोच की वजह से किसानों को लेकर आज की सरकार गंभीर नहीं है, संवेदनशील नहीं है?
जी, पहली बात तो ये किसानों के लिए फुटबॉल या कायर जैसा शब्द का इस्तेमाल कतई नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो एक जी, जिसने भी किया है ये कतई नहीं होना चाहिए, क्योंकि किसान वर्ग हमारा जो पूरे देश का पेट भरता है और हमारी जो सबसे बड़ी जो हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की जो कोशिश है वो उसके जीवन को ऊपर उठाने की है।
आपके मंत्री ने ही किया था मैम। हम्म
जैसे अभी एक जिक्र भी किया कि एक छोटी दुकान वाला तो अपना घर चला लेता है, लेकिन एक एकड़ वाला अपना घर नहीं चला सकता।
हम्म
यही तो एक सच्चाई है। तो इसी के लिए हमें उसकी जो आय है वो 2022 तक कैसे दुगना करें, एक तो वो इशू है जिसके हमने बात करी।
हम्म
दूसरा ये कि उसके उसको जो जीवन की सुविधाएं हैं वो देनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे हमारी आयुष्मान सेवा है जिसमें कि पाँच लाख का उसका बीमा है, एटलीस्ट क्या है कि जो बीमारी का खर्चा है वो सरकार उठाएगी, उसे नहीं देना।
हम्म
तो इस तरह की जैसे उज्ज्वला स्कीम है हमारी, उजाला स्कीम है, इंद्रधनुष है।
नहीं मैम, ये तो फिर आ, आ, तमाम लोगों के लिए होगी ना, इसमें सिर्फ किसान।
नहीं, एक मिनट, एक मिनट, मैं नहीं नहीं तमाम नहीं, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो वंचित वर्ग है हमारा किसान वर्ग और मजदूर वर्ग है, जो आ, जो दूसरे सेक्टर्स में काम,
हम्म हम्म
उसकी शर्तें भी बता दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ताकि किसान उसमें आता है नहीं आता वो भी बता दें जरा।
अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट जी, हाँ, वो हम किसी किसी और विषय पर कर लेंगे जी प्लीज़। तो ये जो चीज़ें हैं उसके जीवन की जो मूलभूत सुविधाएं हैं वे उससे कम से कम रेट में या कैशलेस सुविधाओं के साथ मिले, पहली बात तो ये।
हम्म।
दूसरा कि क्योंकि हम एक बदलाव के दौर में हैं, एक ट्रांजिशन में है जिसमें बहुत ज़्यादा डिजिटलाइजेशन की बात करते हैं, उसके साथ हम किसान की मॉडर्न वे के साथ कनेक्टिविटी चाहते हैं, तो इसको सारी सुविधाएं उसे अपने घर में मिले, इसलिए बहुत सारे जो है हमारे पास ये सर्विस सेंटर्स जो है वो भी हर जगह पे खुले हुए हैं। तो किसान को खेती करनी बहुत अच्छे से आती है, लेकिन उसको मार्केटिंग करनी नहीं आती।
ठीक मैम, एक छोटा सा ब्रेक, छोटा सा ब्रेक लेना है, छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं, जल्द लौटते हैं।
तो जी।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। जिक्र चर्चा लगातार जारी है किसानों के हालात के ऊपर, अन्नदाता के हालात के ऊपर, जो तमाम टिप्पणियां किस तरह की हैं, वो चाहे विपक्ष की टिप्पणी हो या फिर सरकार की टिप्पणी हो, और रुख क्या है ये जानने की कोशिश कर रहे हैं। तमाम मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। नीलम चौधरी जी, आप जो बात कर रहे थे उसको तो पूरा कीजिएगा ही, फिर हम लोग फसल बीमा योजना के ऊपर आएंगे, क्योंकि आप जिस डिजिटलाइजेशन का जिक्र कर रहे हैं या किसानों को सहूलियत देने की बात कर रहे हैं, आप देखिएगा कि फसल बीमा योजना का क्लेम करने के लिए किसानों को पता नहीं है कहाँ जाया जाए, कोई एक अधिकारी तक भी पूरे ज़िले में नहीं मिलता, मतलब उसको ढूंढना तक अपने आप में महाभारत है, ये स्थिति है।
जी। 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 जी जी। हम वही बात कर रहे थे कि जो हमारे पास एक बदलाव का वक्त है, जैसे हमारी जो भावांतर योजना भी है या फसल बीमा योजना भी है, इसमें जो बहुत हद तक उनकी जो कनेक्टिविटी है वो नेट के साथ है कि उनको अपनी रजिस्ट्रेशन करना होता है जब भी वो कोई भी फसल उगाते हैं। और आप यकीन मानिए साढ़े छः लाख से ज़्यादा जो है किसान ये कर भी रहे हैं। हमारे पास करीबन सोलह सत्रह लाख परिवार हैं हरियाणा में भी, तो काफ़ी सारे जो किसान हैं वो इस तरफ आ भी रहे हैं। तो जैसे ये योजनाएं हैं, फसल बीमा योजना जैसे हमने कहा था, इवन हरियाणा में इस वर्ष में जो तीन सौ करोड़ रुपए तक का इनको इंश्योरेंस का जो प्रीमियम था वो डिपॉजिट हुआ और उनको करीबन नौ सौ इकतीस करोड़ रुपए का बेनिफिट भी हुआ है। और इसमें जो इनको जो एक और जो फ़ायदा रहता है कि सिर्फ खरीफ की फसलों में जब सिर्फ टू परसेंट इंटरेस्ट देना होता है और रबी की फसलों में डेढ़ परसेंट किसानों को देना होता है, बाकी जो है वो स्टेट और हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट देती है।
किन को देती है?
जो इंश्योरेंस कंपनीज हैं, तो इंश्योरेंस का प्रीमियम इनको सिर्फ दो या डेढ़ परसेंट देना होता है।
इंश्योरेंस कंपनीज को।
तो एक किसान को बहुत, क्योंकि ये तो स्वामीनाथन जी ने भी कहा था कि जो फसल बीमा तो होना चाहिए लेकिन उसको फ्री नहीं किया जा सकता, इसलिए एक नॉमिनल जो अमाउंट है वो किसानों से ली भी जाती है।
हम्म हम्म
तो इस तरह से फसल इंश्योर जी।
इसमें शिकायत पता है क्या मैम? दो दो सवाल हैं। शिकायत इसमें पता है क्या है कि ठीक है, सरकार पैसा देती है इंश्योरेंस कंपनी को, बैंक के किसान के पैसों, किसान के खाते से पैसा काट के किसको देती है?
जी।
इंश्योरेंस कंपनी को।
जी।
और आपको पता होगा कि आंकड़े लगातार आरटीआई के जरिए सामने आ रहे हैं कि जो प्रीमियम की राशि इन कंपनियों के पास इकट्ठा हुई है उसका बहुत कम हिस्सा किसानों को मुआवजे के तौर पर मिला है।
जी। जी। जी।
ज़्यादातर बहुत सारे ऐसे केसेस भी हैं कि कोर्ट में लड़ाई लड़के कंपनियों को दिशा निर्देश दिलवाने पड़े हैं, मतलब इस तरीके से तो क्लेम दिया जा रहा है। ऐसे केसेस भी हरियाणा में हुए हैं कि 10 महीने प्रीमियम रखने के बाद जब क्लेम देने की बारी आई तो प्रीमियम की राशि वापस कर रही हैं ये बीमा कंपनियां। मतलब ये इंश्योरेंस है क्या? इससे तो सबसे ज्यादा नाराजगी है किसानों को। और यही वजह है कि पूरे देश में 80 लाख किसान इसको छोड़ चुके हैं। ये सच्चाई है मैम।
जी। जी देखिए, अगर हम देखें तो इनेलो के टाइम में भी 24 ब्लॉक्स में जो है ये फसल इंश्योरेंस लागू किया गया था।
मैम इनेलो पे मत जाइए ना,
नहीं नहीं वो नहीं मैं कह रही, मैं आपको सिर्फ एक छोटा सा एग्जांपल दे रही हूँ। और जो हुडा के टाइम में तो सिर्फ चार डिस्ट्रिक्ट्स में ही इसको किया गया था और जबरदस्ती उनके खातों से प्रीमियम लिया जाता था। अभी हाँ, नहीं नहीं आप देखिए एक जो इस टाइम जो रूल्स एंड रेगुलेशन है, मैंने कहा एक बहुत नॉमिनल सी अमाउंट जब वो फसल बीमा करवाया जाता है तो उनके अकाउंट से लिया जाता है ये।
ये तो आप लोगों ने भी किया है।
और ये ऑलरेडी, क्योंकि जब हम कोई नई चीज़ शुरुआत करते हैं तो हमारे किसान आज भी इतने ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं कि उनको सारी शर्तें मालूम हो या वो पूछते हो।
तो उसी हिसाब से होना चाहिए ना, उसी हिसाब से होना चाहिए।
लेकिन इसी इसी से महेंद्र जी मैं, मैं
आप देखिए, इंश्योरेंस कोई नया नहीं है इस देश में, और तमाम चीज़ों के इंश्योरेंस होते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस है, प्राइवेट कंपनियां ही कर रही हैं फसल बीमा योजना भी।
हाँ। जी जी जी
आपके पास जो कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव होता है, तमाम अधिकारी होते हैं, आप जिनसे जाके बात कर सकते हैं।
जी
आप देखिएगा कि क्लेम काटने का काम करते हैं बैंक्स, और जब बैंक्स के पास उसके लिए मुआवजे के लिए क्लेम करने, माफ़ कीजिएगा, प्रीमियम काटने का काम करते हैं बैंक्स, लेकिन क्लेम के लिए जब किसान जाता है बैंक के पास तो वो कहता है कि हमारा काम तो प्रीमियम काटना है, हमारा काम ना मॉनिटरिंग करना है ना हमारा काम क्लेम देना है।
जी जी जी
उसके बाद ढूंढिए आप उस अधिकारी को।
जी ये जो मैं आपको कह रही थी कि जब भी हम किसी चीज़ की शुरुआत करते हैं तो उसमें शुरुआत में सिर्फ दिक्कतें आती हैं, उसके बाद नहीं आती। जब एक इंश्योरेंस कंपनीज और फार्मर्स के कुछ केसेस कुछ केसेस में आते हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं है क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया ना, हरियाणा में ही 300 करोड़ का इंश्योरेंस देने के बाद 931 करोड़ का फायदा भी हुआ, मुआवजा भी दिया गया है इंश्योरेंस कंपनीज के द्वारा।
ये बहुत आधारभूत है मैम। आप बहुत राकेश जी, राकेश जी ये आंकड़ा सही है क्या?
जी
क्योंकि पूरे देश का मेरे पास आंकड़ा ये है, मेरे पूरे देश का मेरे पास आंकड़ा ये है कि किसान लगातार इस योजना को छोड़ रहे हैं, फिर भी जो बीमा कंपनियां हैं उनका मुनाफा बढ़ रहा है।
ये स्टेट असेंबली में दिया गया था हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर के द्वारा। जी
80 लाख किसान छोड़ चुके हैं, लेकिन इस दौरान बीमा कंपनियों का मुनाफा डेढ़ सौ फीसदी बढ़ गया है। राकेश जी।
बिल्कुल ठीक आंकड़ा है ये, इसमें कोई दो राय नहीं। मैं अभी मैडम जी बता रहे थे कि अच्छी योजना है, मुझे सिर्फ एक चीज़ समझा दें कि जब किसी भी चीज़ का आप मोटरसाइकिल का बीमा भी करवाएंगे, उसमें ग्यारह सौ रुपये आप प्रीमियम देंगे,
जी।
हम्म
तो उसके लिए लीगल एक डॉक्यूमेंट दिया जाता है कि आप इस तरह से आप इसको क्लेम करेंगे।
हम्म हम्म
क्या आज तक किसी एक किसान को देश के अंदर लीगल दिया गया आपको कोई पत्र, उसको भी आप इस तरह क्लेम करेंगे इसको?
जी देखिए, पहली बात तो ये फसल बीमा जो है ये online इंश्योर्ड होता है और उसमें विलेज जो है वो एक यूनिट है।
सिर्फ फोन करते रहिए, फोन पे कोई मिले या ना मिले।
अब जब भी इसमें बहुत सारी चीजें जो है वो मेंशन
प्रीमियम मेरा अकेले का काटा गया है मैडम जी, सिर्फ
हम्म
मेंशन की गई हैं।
सिर्फ पॉइंट पे आए, प्रीमियम मेरा अकेले का काटा गया और पैसे दिए हैं
हाँ, क्योंकि जब भी कभी नुकसान होता है किसी भी लैंड, एक मिनट
हम्म हम्म
मैंने उस चीज़ के, प्रीमियम दिया है मैंने उसका, तो मुझे सिर्फ ये बताया जाए क्या उसका लीगल कोई आपने डॉक्यूमेंट मेरे को दिया या नहीं दिया?
जी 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 वही मैं आपको बता रही हूँ ना, आप उसकी थोड़ी शर्तें भी आपकी जानकारी में होनी भी चाहिए कि जो नेचुरल कैलेमिटीज हैं और कुछ मैन मेड कैलेमिटीज को भी उसमें ऐड किया गया है।
मैं कह रहा जी आपकी सारी बातें ठीक है, आप लीगल पॉइंट देंगी, लीगल डॉक्यूमेंट आपने दिया या नहीं दिया, बस इस बात पे बताइए आप।
और वो कोई भी जो दिक्कत है वो किसी एक खेत में नहीं आती तो बहुत सारे खेतों में आती है। तो विलेज एक यूनिट है और वो उस खेत में जितने भी लोगों का नुकसान होता है उनकी इकट्ठी भरपाई की जाती है। ऐसा नहीं है कि आपका एक इंडिविजुअल केस होता है, बहुत लोगों का इकट्ठा केसेस भी होते हैं। और इसमें जहां
मैडम मेरे से खेत का प्रीमियम लिया है आपने बैंक से बैंक से बैंक से ज़बरदस्ती बैंक से ज़बरदस्ती बैंक ने मेरे अकाउंट से पैसे काटे हैं।
हाँ, तो इंश्योरेंस कंपनीज देती है ना। किस
एक मिनट एक मिनट एक मिनट प्लीज़ थोड़ा रिक्वेस्ट है आपसे, सुन लें।
जी।
बैंक ने ज़बरदस्ती मेरे अकाउंट से पैसे काटे हैं आपकी फ़सल बीमा योजना कंपनी को पालने के लिए, एक बात। दूसरा, उसके लिए मुझे लीगल कोई डॉक्यूमेंट चाहिए ताकि मैं उस लीगल नहीं बैंक कोई कंपनी देती तो मैं कोई कोर्ट में जाऊं, कहाँ जाऊं मैं उस चीज़ को लेके मैं जाऊं तो कहीं। क्या आपकी सरकार ने कोई डॉक्यूमेंट किसान को दिया है?
जी, मैं वही आपको कह रही हूँ कि फसल बीमा योजना एक बहुत अच्छी योजना है। एग्रीकल्चर सेक्टर सबसे ज़्यादा इंडेंजर्ड सेक्टर है और
बैंकों के लिए या मैम उसके लिए कंपनियों के लिए?
नहीं, सबके लिए, बल्कि इसमें सबसे ज़्यादा फायदा किसानों का है, किसानों का है।
इसमें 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 बड़ी बात मैं एक चीज़ और समझाता हूँ।
आप देखिए इंश्योरेंस जो है,
किसानों को तो कोर्ट में जाके सिरसा
बोलने
नहीं आप देखिए किसी,
में किसान 50 दिन तक आंदोलन करना पड़ा,
महेंद्र जी महेंद्र जी एक एक चीज एक
जी महेंद्र जी,
पानी की टंकी के ऊपर चढ़ना
एक चीज इसमें समझने वाली बात है।
किस, किसी एक, किसी एक
पड़ा मुआवजा लेने के लिए।
महेंद्र जी एक चीज समझने की
इंडिविजुअल केस में
जी राकेश
बात है इसके अंदर।
कोई दिक्कत आ सकती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप इसको जनरलाइज्ड, आप इसको एक डिफेक्टिव पॉलिसी कहें। इसका बहुत ज्यादा बेनिफिट है और एक बहुत
महेंद्र जी एक चीज समझने की है इसमें।
राकेश जी।
अच्छी पॉलिसी है।
देखिए मेरी जीरी मरी, अब जीरी मर गई खेत में, तो अब मैंने बैंक से लोन लिया हुआ है, अब बीमा कंपनी मेरे को कहीं नहीं मिली।
हम्म हम्म हम्म
अब मैंने बीमा कंपनी के जो डॉक्यूमेंट पढ़े तो उसमें क्लियर लिखा कि सबसे पहले मैं बैंक का पैसा से होगा, सबसे पहले बैंक अपना पैसा उतारेगा, उसके बाद मुझे यदि मेरी मेरी तो फसल मर गई ना जी, मुझे तो कुछ भी नहीं मिला उसके अंदर।
हम्म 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 हम्म
जितना क्लेम इन्होंने देना था वो बैंक के लिए, बैंक का कर्जा भी पूरा नहीं होगा उसमें तो।
हम्म।
तो मुझे ये ये तो एक डाका है, मैं ये कहूँगा।
मैम देखिए ये बड़ा बड़ा व्यवहारिक है। देखिए दो चीजें हैं, किसान मजबूरी में कर्ज लेने के लिए जाता है बैंक के पास, और बैंक सबसे पहला काम क्या करती है, प्रीमियम काटती है फसल बीमा योजना के लिए।
जी। जी। जी।
उसके बाद अगर अ, कुछ ना कुछ दिक्कत हो जाती है फसल में, उसके लिए बाद मुआवजा अगर बाय चांस मिल जाता है, असल में तो ये मिलना बहुत मुश्किल है, पिछले साल का नहीं मिला है, अगर किसी का क्लेम एक्सेप्ट भी हो गया नहीं मिला है, अगर मिल भी जाता है तो वो वापिस आता है बैंक के पास, और बैंक क्या करती है, सबसे पहले अपनी फीस काटती है, अपना लोन काटती है।
नहीं मिला।
किसान को क्या मिला?
जी देखिए, जो इंश्योरेंस है कि, किसी भी फार्मर का है, प्रीमियम तो किसी भी तरह का आप इंश्योरेंस करवाएं तो वो आपको एनुअली देना ही पड़ता है, और ये भी एनुअली होता है। एक फसल एक पर्टिकुलर तीन महीने की है, च-, छः महीने की है, उसके हिसाब से जाता है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है और वो बहुत नॉमिनल सा है। हर एक कंपनी ऐसा करते हैं, इंश्योरेंस बेस्ड इसी पर होता है, प्रीमियम पे बेस्ड होता है। और लेकिन उसका फ़ायदा क्या होता है, जब आपका कोई चीज़ हमारी ख़राब होती है तो हमें उसका पूरा का पूरा मुआवजा भी मिलता है। इवन इस बार आप देखें, अभी जो छब्बीस अगस्त सत्ताईस अगस्त के आसपास कितनी बारिश हुई थी, उसकी वजह से बहुत सारा नुकसान हुआ था। तो हरियाणा सरकार ने ये कहा कि जिनका इंश्योर्ड है उनको तो मिलेगा मिलेगा, और जिनका इंश्योर्ड नहीं था उनको भी हरियाणा सरकार उसी प्रकार से पूरा मुआवजा देगी। तो ऐसा नहीं है कि आप किसी भी तरह से हमारे किसान भाई बहन किसी भी तरह की प्रॉब्लम में आते हैं, दिक्कत में आते हैं, स्पेशल गिरदावरी के बाद सारे के सारे किसानों को उसका मुआवजा दिया जाता है। तो किसान हमारे लिए एक प्रायोरिटी है, हम समझते हैं उसकी ज़रूरतों को, इसलिए जो है किसान के लिए जितना ज़्यादा हो सकता है वो हमारी सरकार उसके लिए कदम उठाती है।
झज्जर में पीछे किसान ने आत्महत्या की है।
महेंद्र जी मैंने मैंने अभी आपको बताया था कि ये कितनी, अभी चौदह दिन किसान पानी की टंकी पे सिर्फ इसलिए बैठे रहे ताकि उनको मुआवजा बीमा कंपनी दे दे।
हम्म। और फिर भी सरकार ने नहीं दिलवाया, सरकार ने नहीं दिलवाया, शायद कोर्ट कोर्ट की तरफ
सरकार ने सुना नहीं था उनकी बात को।
कोर्ट कोर्ट के
जी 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 जी,
से आदेश
हस्तक्षेप
बिल्कुल बिल्कुल ये बात हम कहेंगे।
तब मिला है।
तो वो कोर्ट में केस पेंडिंग था ना, तो उसकी प्रोसीडिंग तो उसी के हिसाब से होंगी।
मतलब इससे
आपकी जिम्मेवारी क्या है?
और नेचुरली
बीमा कंपनी की आप नहीं दिलवा सकते थे उसमें? आपकी सरकार क्या काम कर रही है?
आप उस चीज को तो समझे ना, अगर कोई के, केस जो है कोर्ट में चल रहा
कोर्ट तो मजबूर मैम वो
मेरे पास तो डॉक्यूमेंट,
है तो वो जो डिसीजन होगा
स्टार्टिंग में ही नहीं गया होगा ना,
ओहो,
उसी चीज को माना जाता है ना।
पहले बैंकों में गए होंगे, बीमा कंपनी के पास गए होंगे, सरकारों के यहाँ गए होंगे, जब कहीं से सुनवाई नहीं हुई उसके बाद कोर्ट में जाया जाता है। और ये किसने कहा है कि अगर कोर्ट में फैसला चला गया है तो सरकार हस्तक्षेप नहीं कर सकती, अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा सकती?
तभी मैंने कहा किसान एक फुटबॉल है, उसको जिधर की जाए किक मारते रहो।
किसने कहा है ये?
देखिए, एक, किसी भी तरह के डॉक्यूमेंट में अगर कोई भी प्रोसीजरल मिस्टेक होती है या कोई कमी रह जाती है, नेचुरली वो एक कोर्ट मैटर बन जाता है।
कोर्ट को समझ में आ गया, सरकार को समझ में नहीं आया।
और जो चीज सरकार कर सकती है, स्पेशल गिरदावरी करवा के सबको स्पेशली मुआवजा दिया जाता है, तो सरकार हर कदम पर अपना पूरा का पूरा सहयोग देती है किसानों को।
ठीक है, छोटे छोटे से ब्रेक, छोटे से ब्रेक, छोटे से ब्रेक के लिए रुकना है, छोटा सा ब्रेक, बहुत जल्द लौटते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। चर्चा लगातार जारी है, तमाम मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। रमन सिंह जी आपके पास आना चाहेंगे। आपके नेता लगातार ये कहते हैं कि स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशें क्यों नहीं लागू की, पहली कलम से ये लागू होनी थी, ये वादा भी था, हम लगातार भाषणों में भी सुनते थे, लेकिन फिर आपसे बड़ा ही मतलब आप बार बार आपने ये सवाल सुना होगा, लेकिन ये सवाल जरूरी है सर, आप लोगों ने क्यों नहीं लागू की? आप लोगों ने किसानों की समस्या को क्यों नहीं समझा, उनकी समस्या का निदान क्यों नहीं किया?
आज आज बड़े अहम बिंदु हैं। सरकार चुनाव के दौरान एक वादा किसान के लिए बड़ा अच्छा लेके आई थी कि हम लागत पर 25 पचास प्रतिशत देंगे। सरकार उससे भी भाग गई, क्योंकि सरकार के जो एग्रीकल्चर लैंड पर सेंट्रल मिनिस्ट्री के जो सर्वे आए थे उसमें पर ईयर 1.9 की ग्रोथ थी।
हम्म
और मैं आपको बड़े आंकड़ों के साथ ये बात कह रहा हूँ, सरकार जिस हिसाब से कह रही थी कि हम लागत पर 50 प्रतिशत देंगे, माफ़ कीजिएगा वो तो दो हज़ार चौवन तक भी पूरा नहीं होता, सरकार उससे भाग गई।
रमन जी, छह से लेके चौदह तक
अब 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 राकेश जी,
हम्म
आपने स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट लागू क्यों नहीं करवाई, यही
राकेश जी सुन, देखिए उसके लिए
हम्म
बता दें
संभव प्रयास किए गए और इस सरकार का तो
क्या
क्या?
देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा, सुनने सुनने का मादा रखें, सुनने का मादा रखें।
किसने रोका, किसने रोका सर? आपने प्रयास किए, रोका किसने?
और उसके बाद आज ये कहते हैं कि फसल बीमा योजना, तो मैं ये बताना चाहूँगा कि कितना बड़ा घोटाला इस देश में किया गया है उसके नाम पर <laughs> कि आरटीआई की रिपोर्ट आई ट्रिब्यून में नवंबर में, और वो जो दो साल का उनका रिपोर्ट उसमें पेश किया गया, उसमें बार बार दिखाया गया कि किसान को किस हिसाब से लूटा गया और कंपनियों को किस हिसाब से फ़ायदे दिए गए। उसमें आप अगर गहराई में जाएंगे तो उसका आप देखिए, फर्स्ट में जो था उसमें बारह तेरह कंपनियां थी, और पहले बारह महीने में उसमें लगातार ये रहा कि 530 करोड़ का कंपनी को फायदे हुए। ये सच्चाइयाँ हैं, उससे आदमी भाग नहीं सकता।
ठीक है, उसके बाद उसके बाद जो इंश्योर्ड किसान है वो कम हो गए, लेकिन मुनाफा कंपनियों का बढ़ गया, इसका मतलब प्रीमियम प्रीमियम बढ़ाया गया, ठीक है सर, ये ठीक है, लेकिन आप आपकी आपकी जवाबदेही आपकी जवाबदेही कांग्रेस के प्रति है।
उसके बाद सेकंड ईयर वो मुनाफा बढ़ गया, वो 780 वो वो 780 करोड़ तक चला गया।
आप लोग फिर चुनाव में जा रहे हैं, आप ये जताने की कोशिश कर रहे हैं कि आप ज़्यादा हिमायती हैं।
देखिए देखिए
सवाल यही उठता है कि आपने अपनी सरकार के दौरान क्या किया। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि विपक्ष होने के नाते आपने क्या किया। आपने कब किसानों के मसले को लेकर आप सड़कों के ऊपर उतरे? आपको तो एक सजा सजाया मंच मिल गया, उसके ऊपर जाकर आप भाषणबाजी कर रहे हैं। आपने कब, हमने BJP को देखा था विपक्ष में अर्धनग्न होकर प्रदर्शन किया करते थे BJP के नेता, आप लोग कहां संघर्ष कर रहे हैं?
देखिए, संघर्ष बिल्कुल मैं आपको उसमें गहराई में बताऊंगा।
हाँ, गहराई में बताइए कैसे?
हम किसान के साथ हमेशा रहे हैं और आने वाले दौर में भी रहेंगे। और जैसे ही अब चुनाव नज़दीक है, हम जीत कर राजस्थान मध्य प्रदेश में भी आ रहे हैं और जीतते ही पहली कलम से हम
हम्म।
चुनाव नजदीक है।
किसान के लिए बिल्कुल करके दिखाएंगे। हमने पंजाब में भी ये वादा किया था और कैप्टन अमरिंदर सरकार ने आते ही किया है।
जी।
कोई आप ना बड़ा धैर्य रखें नीलम जी, आप एक वरिष्ठ आप एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, मजाक का पात्र
अभी तक कुछ नहीं किया है। ढाई साल हो गए अभी तक धैर्य है। जी।
हम्म पत्रकार।
ना बने। आपको हर कोई सुनता है, आप भी थोड़ा धैर्य और मादा रखें।
हम्म।
बोलना हमें भी आता है, आपके debate को हम बिल्कुल नहीं टोक।
नहीं, आप बोलिए, पहले ही बताइए सर मुझे,
और और राजस्थान में भी
जी।
पहले मुझे ये बताइए,
हम लोग पहली कलम से करने जा रहे
क्या,
पहले ये बताइए
हैं।
क्या पंजाब में,
कि देखिए
और किसान
क्या पंजाब में स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट लागू कर दी आपकी सरकार ने?
देखिए, हमने किसान का कर्ज माफ किया ना, पहली कलम से आते ही किया।
क्या 2006 से 14 तक आपकी आपकी सरकार ने की?
आपने आपने चार साल में इस सरकार से पूछा कि आपने क्या क्या दिया किसान को?
हम चार, चार साल से, हम तो हम हम
आप लोग लगातार
हम तो
सड़क
जेल में जा रहे हैं।
हर
पे हैं चार साल से,
आप
रोज जवाब देते
हम
लोग, हाँ मैं
हैं।
सड़क पे हैं चार साल से।
वही बताना चाह रहा हूं कि जो सरकार आपसे कितने वादे करके आई थी, क्या उसने आप लोगों
दे
हरियाणा सरकार हर साल अपना रिपोर्ट
को कुछ दिया किसान को?
महेंद्र जी,
कार्ड रखती है।
किसान को सिर्फ लाठियां
जी
बड़ी बड़ी बड़ी
और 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 उसके सिवा जेल, और आप लोगों ने फसल बेचने के लिए जेल में जाना पड़ा। आप
महेंद्र जी
जी जी राकेश।
आज हमसे सवाल पूछ रहे हैं चार साल में।
देखिए देखिए बड़ी बात समझने की ये है
हम्म
जी
कि किसान कांग्रेस क्यों नहीं काम कर रही?
हम्म
कांग्रेस इसलिए काम नहीं कर रही कि BJP इनको सताए और हम साइलेंट बैठे रहें। अब जब साइलेंट बैठे रहेंगे तो किसान अपने आप इनका विपक्षी हो जाएगा और हमें बैठे बैठाए बिना कुछ करे सत्ता मिल जाएगी।
हम्म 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 सत्ता मिल जाएगी। अच्छा, उसमें एक और चीज
देखिए
ये ये
होता है,
देखिए जिम्मेदारी
इनकी थ्योरी है।
उसमें एक चीज एक चीज और होती है रमन सिंह जी, देखिए आप लोग कितने शातिराना तरीके से बच रहे हैं।
महेंद्र जी जी
आज का दौर ये है कि आप जो भी बोल रहे हैं वो रिकॉर्ड होता है। अगर आपने आने वाले वक्त में बाय चांस या जिस भी तरीके से आपकी सरकार बन गई, आपने वो नहीं किया तो बार बार आपको सुनवाया जाएगा, जिस तरीके से BJP के नेताओं के बयान सुनवाए जाते हैं।
बिल्कुल बिल, बिल्कुल।
लेकिन आप लोग कोई वादा नहीं करते हैं, वादा करना बुरी बात नहीं है, आप लोग तो वादे से भी बच रहे हैं।
देखिए, हम ना आपको, मैं बिल्कुल बड़े ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ कि हम लोग राजस्थान में भी कर्ज माफ़ी करेंगे और मध्य प्रदेश में भी किसानों की। ये मैं आपको बिल्कुल ज़िम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ।
कर्ज माफ़ी होती रहेगी, किसान
कर्नाटक
और बिल्कुल देखिए देखिए मैं, हम इनकी तरह नहीं
फिर कर्जवान होता रहेगा, फिर कर्ज माफ़ी होती रहेगी। किसानों की हालात सुधारने के लिए हुड्डा साहब
महेंद्र जी, ये डॉक्यूमेंट
कहेंगे कि हम बाद में पलट जाएँगे।
हुड्डा साहब।
लेके आया हूँ मैं।
मैं बाद में पलट जाएँगे, हम उन बातों पे नहीं जाएँगे।
इसमें इसमें लागत से कितने परसेंट हरियाणा में मिल रहा है मैं आपको बताता हूँ।
हम्म हम्म
ये हरियाणा सरकार का डॉक्यूमेंट है मेरे पास।
हम्म हम्म।
इसमें बताते हैं कि गेहूँ में 2018-19 में दो हज़ार चौहत्तर रुपये खर्चा आया, इस दो हज़ार चौहत्तर रुपये, उसको रेट मिला अठारह सौ चालीस रुपये।
दो हज़ार चौहत्तर हाँ। हम्म एमएसपी क्या है? अठारह सौ चालीस।
और चने में तिरसठ सौ तैतीस रुपये खर्चा आया, रेट मिला छियालीस सौ बीस रुपये।
हम्म हम्म हम्म।
ये असलियत है किसान की, उसको तो लागत तक नहीं मिलती किसान की।
और ये तमाम फ़सलों के साथ है। और ये मैम जो तुलना हो रही है, ये कृषि लागत एवं मूल्य आयोग जो है 2017-18 उसकी सिफारिशों से अगर तुलना की जाए ना, जो ये आपने एमएसपी बढ़ा दिया और जो आप ये दावा कर रहे हैं कि पचास फ़ीसदी हम ज़्यादा दे रहे हैं, ये उसके आधार पर तुलना है।
जी। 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 जी।
बल्कि सच्चाई यहाँ पर यह है कि 2018-19 के तो आंकड़े आप लोगों ने रिलीज ही नहीं किए। और एक और खेल इस सरकार ने ये किया है कि 2014-15 16 लगातार हर साल मतलब आंकड़े आते हैं किसानों की आत्महत्याओं के, 2016 के बाद वो आंकड़े भी रिलीज करने बंद कर दिए।
जी। जी।
मतलब क्या लोगों को पता नहीं चलेगा किसानों के हालात का अगर आंकड़े ही रोक दिए जाएँगे?
जी, पहली बात तो ये कि जो अभी सीएसीपी का जो डिटेल दिखा रहे थे हमारे किसान भाई, तो ये हमेशा से 1950 से ये ऑर्गेनाइजेशन बनी है और हमेशा से ही ये पूरा रिसर्च करके लागत मूल्य निकालते हैं और लागत मूल्य के ऊपर कितना एमएसपी होना चाहिए वो निश्चित किया जाता है।
हम्म
और इसी के ऊपर जो हमारी सरकार ने जो वादा किया था डेढ़ गुना उसका जो एमएसपी वो हम डिक्लेयर करते हैं और उसी तरह से उनको दिया भी जा रहा है।
हम्म हम्म।
पहली बात तो ये। दूसरा जो एक और नहीं एमएसपी दिया जा रहा है।
नहीं दिया जा रहा मैम, वही तो आपको वही आंकड़े नहीं, इसका छोटे से अगर हम राष्ट्रीय स्तर पर अगर बात की जाए तो धान पे अगर पचास फीसदी आप देते तो दो हज़ार दो सौ छब्बीस बनता, लेकिन दिया गया सत्रह सौ पचास।
जी। जी। जी।
मैं ठीक हूँ राकेश जी, मुझे दुरुस्त कर दीजिएगा।
जी।
जी जी जी।
और जवार पे तीन हज़ार एक सौ तैंतीस होनी चाहिए थी, लेकिन आप लोगों ने ऐलान किया चौबीस सौ तीस। अंतर देख लीजिए, जौ का दो हज़ार चौरानवे होना चाहिए था, दिया गया सत्रह सौ, बहुत ज्यादा अंतर है मैम।
जी जी आप थोड़ा सा उसको करेक्ट करें। अगर उसका आप लागत मूल्य देखें, जैसे जवार का ही देख लें, उसी डिटेल में दिया बारह सौ इकतालीस है, बारह सौ इकतालीस का जो एट प्रेजेंट आज एमएसपी है वो चौबीस सौ तीस है, जो कि डेढ़ सौ मतलब डेढ़ गुना है। वो शायद आपके डेटा में थोड़ी सी इनकरेक्शन हो सकती है।
यहाँ यहाँ जहाँ हेरा फेरी BJP ने की उसको थोड़ा समझना पड़ेगा।
ये चीज़ें ऑन रिकॉर्ड है, इसमें किसी भी तरह की हेराफेरी नहीं हो सकती।
हम्म
पहली बात ये।
देखिए देखिए मैडम, मैं थोड़ा इसमें इसमें जहाँ BJP ने हेरा फेरी की वहाँ सी टू काट के एफ
दूसरा एक चीज, एक चीज, एक चीज और जो मैं यहाँ पे कहना चाहती हूँ, एक मिनट,
हम्म
एल और उसकी वो जोड़ दी।
हाँ
हाँ ये
यहाँ यहाँ बड़ा गड़बड़ी कर गई, जहाँ पे जहाँ पे समझना पड़ेगा किसान को।
जी देखिए जी, क्योंकि हमने जो इसमें जो फार्म लेबर है उसे सब चीज़ें इंक्लूड आ जाती हैं।
हम्म
फार्म लेबर में पूरी फैमिली जो पाँच या छह मेंबर्स की होती है, एक उसमें सारा है।
इंडस्ट्री का सारा खर्चा जुड़ेगा, किसान का सारा खर्चा नहीं जुड़ेगा।
इवन अगर वो खेत अगर किसी को किराए पर भी दिया जाए तो वो जो किराए का जो किराया है वो भी इसमें ऑलरेडी एडेड है, इसे ये फार्मूले का इस्तेमाल किया गया है। पहली बात तो ये। दूसरा जो अभी बात हो रही थी, एक मिनट, एक,
आप आप गलत बोल रही हो मैडम जी,
नहीं उसमें
नहीं नहीं नहीं,
इसमें नहीं नहीं
नहीं है मैम।
इसमें इसमें एफएल का मतलब क्या होता है आप बता दें।
जुड़ा है। आप आप इसको दोबारा करेक्ट करो। हाँ जी,
एफएल का क्या मतलब है जो इसमें लिखा हो A two plus F L?
family labour,
हाँ, तो ये फार्म लेबर, फैमिली लेबर जो परिवार वहां पे काम करता है, ये फार्म लेबर टोटल लेबर है जो वहाँ पे यूज कर, तो फैमिली लेबर में पाँच से छह मेंबर्स होते हैं, आप प्लीज उसको थोड़ा करेक्ट कर लें, पढ़ लें, बहुत डिटेल्ड डॉक्यूमेंट है, इसमें
family family labour F L का मतलब तो ये हुआ। नहीं, फार्म लेबर नहीं है, फैमिली लेबर है। मैंने करेक्ट मैंने करेक्ट किया है, मैं पढ़ा हूँ
नहीं
सब कुछ
इस बात को, मेरे को
सी
लिखा हुआ है।
पता है।
पहली बात तो ये
टू में सी टू में सी टू में जो जमीन का वो है वो भी तो जुड़ जाता ना रेंट,
जी
जी हाँ, देखिए देखिए जो
वो नहीं जोड़ा गया। और
जी,
जो
स्वामीनाथन आयोग की
डेप्रिसिएशन जुड़ता है,
करेक्ट
सिफारिशें
ब्याज जुड़ता है,
जी हाँ जी, देखिए जो सी टू वाला जो फॉर्मूला था वो क्यों प्रैक्टिकल नहीं है।
यही तो थी, सी टू प्लस,
सी टू का मतलब ये था कि किसी का जो एक एकड़ जमीन है डेढ़ करोड़ की भी हो सकती है और किसी की चालीस लाख भी हो सकती है।
तो आप दोनों का मीन
उसकी वैल्यू
एक मिनट, एक मिनट,
निकाल
थोड़ी जुड़ी थी ज़मीन
एक
लीजिए ना,
की।
एक सेकंड, एक सेकंड,
चालीस जमा डेढ़ करोड़ मीन
यहाँ यहाँ गलत, आप गलत गलत
नहीं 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 नहीं,
निकालिए, बटा
कमेंट कर रहे हो।
आ, आप एक सेकंड एक बात समझने की कोशिश करें।
दो, मीन निकाल लीजिए,
जैसे किसी का घर दस लाख में भी आ सकता है, किसी का घर एक करोड़ में भी आता
तो मीन निकाल
नहीं,
है, इसी तरह की प्रॉपर्टी।
लीजिए ना।
नहीं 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 नहीं, मीन नहीं, नहीं नहीं, प्लीज एक मिनट, और वो एक सेकंड आप बात तो सुने ना।
उस, उसका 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 वैल्यू कहाँ है गिन गई? मैं ठेका गिना गया सिर्फ मैडम, मैं आपको
ठीक,
तो जो आपके फार्म के जो लेबर है, वो कॉस्ट है उसकी, उसका परसेंटेज जो उस पर इंटरेस्ट मिलना चाहिए वो सी टू में ऐड किया गया था। वो एक फॉर्मूला प्रैक्टिकल नहीं है किसी भी तरह से। किसी की ज़मीन की कीमत कम है, किसी की ज़मीन की कीमत ज़्यादा है, बहुत सारी चीज़ें प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, लेकिन उसी को इम्प्रूव करके फार्म लेबर जो एफ एल है उसमें ऐड किया गया। हाँ
हुड्डा साहब, हुड्डा साहब ठीक है, मतलब सुधार कैसे हो सकता है?
जी। सुधार
मतलब क्योंकि ना तो हमें पता है कि इन बहसों के ज़रिए एक मतलब थोड़ी अवेयरनेस तो हो सकती है और हम ये भी दिखा सकते हैं कि हम किसानों के मुद्दों के ऊपर चर्चा कर रहे हैं, लेकिन सुधार कैसे हो सकता है? क्या ये फॉर्मूला कहीं से नज़र आता है, या फिर वो आपने शुरुआत में कहा था कि एक लकीर पीटी जा रही है, स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट, स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट, स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट, उसके ऊपर चर्चा तक नहीं होती। किसान एक मांग ये भी लेकर आए थे, मैम आप इस पे ध्यान दीजिएगा, कि एक विशेष अधिवेशन बुला लिया जाए संसद का, सिर्फ और सिर्फ किसानों के ऊपर चर्चा कर ली जाए।
जी जी जी।
क्या दिक्कत थी इसमें? थोड़ा सा पहले आप जवाब दीजिएगा।
जी, सबसे पहले मैं आपके इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से एक सवाल भी उठा रहा हूं।
हम्म।
स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू हो, हो भी जाए तो उसमें यही है कि लागत का 50% मुनाफा किसान को दिया जाए।
हम्म। हम्म।
अब उसको समझने के लिए ये है कि किसी किसान की लागत एक हज़ार रुपये
हम्म।
और उस पर मुनाफा 50% मतलब 500 रुपये।
हम्म।
दूसरी बात समझने की ये है कि किसान की जो फसल है, तकरीबन जो ज़्यादा चलती हैं फसलें, वो तीन महीने की फसल होती है।
हम्म। हम्म।
पंद्रह दिन पहले और पंद्रह दिन बाद में भी इसमें इन्वॉल्व रहता है। चार महीने का उसका आप सर्कल देख लीजिए फसल का।
हम्म।
तो अब आप ये देखिए कि एक हज़ार की उसकी लागत है, उस पर मुनाफा पाँच सौ रुपये हुआ, एक हज़ार पे पाँच सौ का मुनाफा हुआ चार महीने में।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है, अगर लागू हो भी जाए तो किसान फिर कहाँ खड़ा होगा, ये बहुत बड़ा सवाल है।
हम्म।
और जो मैंने पहले चर्चा की थी कि 10 बाई 10 की दुकान हो या खोमचा रेडी हो या कोई भटूरे छोले बेचने वाला आदमी, कोई भी, बहुत ऐसे काम ऐसे हैं जो समाज में हो रहे हैं, वो एक हज़ार रुपये का सामान अपना लगाता है, उसको एक हफ्ते में बेच देता है, उस पर मिनिमम मुनाफा मैं ज़्यादा नहीं बोलता, इन चीज़ों पे 50 परसेंट होता है, बट मैं उसको 20 परसेंट मानता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसको एक हज़ार पे मुनाफा एक हफ्ते में हो गया दो सौ रुपये,
हम्म।
और फिर अगले हफ्ते फिर 200, तो एक महीने में उसका मुनाफा हो गया आठ सौ रुपये।
हम्म।
तो वो जो आदमी है एक हज़ार की लागत पे एक महीने में आठ सौ रुपये मुनाफा कमाता है मिनिमम, चार महीने में हो गया बत्तीस सौ रुपये।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसका मुनाफा अपनी लागत पे चार महीने में बत्तीस सौ रुपये है। और किसान का मुनाफा अगर लागू हो भी जाए स्वामीनाथन, तो उसका मुनाफा चार महीने में पांच सौ रुपये होगा।
हम्म। हम्म।
कहां तक न्याय संगत है?
राकेश जी, मतलब क्या स्थिति सुधर जाएगी अगर स्वामीनाथन रिपोर्ट भी लागू कर दी जाए?
जी नहीं, देखिए इस
छोटी सी टिप्पणी बहुत जल्दी कीजिएगा।
इसमें एक ही किसान आयोग बना, उसकी सिफारिशें मनवाना बहुत जरूरी है। उसके अंदर केवल यही नहीं रहा कि सी टू फार्मूला, उसके अंदर एक पॉइंट ये था कि जन सेवकों जैसी किसान को सुविधाएं दी जाए। उसके अंदर यह था कि राहत कोष बनाया जाए, उसके अंदर यह था कि किसान पे कोई आपदा आती है उसके लिए मुआवजा दिया जाए।
हम्म।
सारी बातें उसके अंदर हैं। ये ये केवल सी टू फार्मूले पे ना रोकें इसको, क्योंकि रिपोर्ट को पूरा पढ़ेंगे तो उसके बिंदु एक एक समझ में आ जाएंगे।
नीलम जी बिल्कुल आखिरी टिप्पणी, बहुत कम शब्दों में, बिल्कुल बहुत कम शब्दों में।
जी। जी, पहली बात तो ये कि स्वामीनाथन रिपोर्ट जो है वो काफ़ी हद तक लागू की गई है, सभी नहीं लेकिन उनकी शुरुआत हो चुकी है और काफ़ी हद तक उसको लागू भी कर देगा, पहली बात। दूसरा जो हम जो कह रहे थे कि बिजनेस के कंपैरिजन में किस खेती से आय कम होती है, क्योंकि खेती को हम मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, जितनी है हर बार प्लस में ही एडिशन होता है, जबकि आप बिजनेस में उसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं।
हम्म।
और खेती में भी अगर आप उसको मल्टीप्लाई करना चाहते हैं तो उसमें वैल्यू एडिशन करना पड़ेगा, मतलब आप उसको स्टोरेज हाउसेस में रखें या उसको जैसे टोमेटो, उसको टोमेटो सॉस में कन्वर्ट करके बेचें, जिसके लिए किसान जो है फार्म जो कोऑपरेटिव्स हैं वो बनाई जा रही हैं, तो उससे उनको और ज्यादा मदद मिलेगी।
हम्म।
तो किसानों को भी थोड़ी जी।
ये बड़ा अहम बिंदु, अहम बिंदु आपने छुआ, और ये बल्कि जब थोड़ा बहुत मैं रिसर्च कर रहा था तो एक समाधान जिस पे सरकार के ऊपर ज़्यादा दबाव नहीं पड़ना है, कम से कम भंडारण की क्षमता बढ़ा दी जाए, किसानों की बढ़ा दी जाए या सरकारी तौर पर बढ़ा दी जाए, और दूसरा बिचौलियों को किसी न किसी तरीके से बीच में से कम कर दिया जाए ताकि किसान को अपनी फसलों का उचित दाम मिल सके और उपभोक्ता को वो कम रेट पर मिल सके।
जी। जी। जी जी जी। जी। जी जी। करेक्ट। जी। जी।
आप तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया।
जी, आपने सही कहा।
बहुत सारे बिंदु हैं, तमाम बिंदुओं पर विस्तार से चर्चा नहीं हो पाई, लेकिन फिर भी जितना वक्त था हमने चर्चा करने की कोशिश की। बहुत बहुत शुक्रिया चर्चा में शामिल होने के लिए। आप तमाम दर्शकों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।